आराइ नमस्ते एर्वन दिस इस दे सेवन के मास्टोर इस दे आप बात कर रहा हूँ शैडोस ओफ द रोस डीलसी के बारे में सो लेट स्टार्ट रोजमेरी के 16 सालों की होते वो अब मिया से अलग रहती है सो रोज में स्पेशल पावर्स के कारण स्कूल में रोज का कोई फ्रेंड नहीं है और लोग उसे फ्रीक बुलाते हैं जिससे रोज एक नॉर्मल लड़की की तरह जीना चाहती है क्रिस का फ्रेंड नेम्ड के जो की क्रिस की हाउंड वुल्फ स्कौाड में है वो रोज को जानता है और रोज भी के को ट्रस करती है के रोज को उसकी लैब में ले जाते वो मेगा माई सीट पर रिसर्च कर रहा है और उसे मिरेंडा की रिसर्च से प्यॉरिफाइं क्रिस्टल का पता चलते ये क्रिस्टल से रोज की पावर्स चली जाएंगी एंड रोज एक नॉर्मल लाइफ जी सकती है So, के रोज को इस मेगा माइसीट की रेलम में जाने को कहता है As you know, मेगा माइसीट में सब चीजे जो उसने कंजूम करी उनकी कोलेक्टिव मेमरीज होती है और के रोज को इस मेगा माइसीट में मिरेंडा की रीसर्च जूनने को कहता है जिससे ये प्रिविफाइंग क्रिश्टल का और पता लग सके So, के रोज को उसकी पावर्स को यूज कर मेगा माइसीट की अंदर जाने को कह एन रोज के मेगा माई सीट की रेलम में घुसते रोज यहां कासल डिमिटरेस की मेमरीस में पहुंच यहां रोज को उसकी कोपीस मिलती है जिने ड्यूक जैसा बंदा मार रहा है बाइदवे यह रियल ड्यूक नहीं है यह एक क्रियेशन है रोज को इस रेलम में एक गाडियन इंजल पावर एसिस्ट करती है जिसे माईकल नेम सजेश्ट करने से यह पावर अपना नाम भी माईकल बताती है और माईकल के रोज को इस रेलम से जल्द से बार जाने को कह जब Rose जिद करती है की वो अपनी पावर से परिशान है और वो उन्हें खतम करना चाहती है Michael Rose की इस कामें भी मदद करता है और यहां के मॉंस्टर से कोर्णर होते Michael Rose को गाइड कर उसे मेगा माई सीट के डीपर स्ट्रेटर में आने में हेलप करता है रोज अब बैनी वेंटो हाउस की मेमरीस में पहुंच यहां की डोल्स जैसे रोज के क्लासमेट उसे फ्री कहकर तंग करते हैं वैसे ही चिडाते हैं और रोज के ऐसे होने का इलजाम उसके फादर पे डालते माइकल यहां भी रोज को ढूंड उसे खुश करने के लिए एथन और मिया की इरोप की घर की मेमरीस में ले जाता है जहां रोज पैदा हुई थी और यहां रोज अपने फादर एथन की अवाज सुन और एथन दुआरा लिखे एक लैटर को पढ़ रोज को इस लैटर में कमफट लेते देख एवलिन जो की खुद फैमिली बनाना चाहती थी और वो रोज से जलती है एवलिन वो प्यूरिफाइंग क्रिस्टल इस ट्रैटम में नहीं बलकि मेगा माइसीट में बहुत डीप है ये बता उसे यहां मारने की कोशिश करती है बट माइकल यहां भी रोज को गाइड कर उसे एवलिन को हराने में मदद करता है बट रोज द्वारा एवलिन से कोई प्यार नहीं करता ये सुनते वो गुस्से से पागल हो एथन अपनी फिजिकल फोम में रोज को मेगा माइसीट में डीप फैंकते एवलिन से बचाता है नाव रोज आरी एड के विलेज में पहुंच वो यहां माइकल ही उसके फादर एथन थे जो उसे अभी तक गाइड कर रहे थे ये समझ जाती है और रोज के इस क्रिस्टल के इतना नजदीक आ वो अब पीछे नहीं हट सकती और रोज यहां की एक गुफा में उसकी कॉपीस बनती देख वो यहां मिरेंडा की रीसर्च लैब में पढ़ती है कि येस रोज एवलीन की परफेक्ट वैसल है बट रोज की पावर्स बहुत ज्यादा हैं जिससे मिरेंडा रोज को एवलीन में ट्रांसफर नहीं कर सकती सो उसने रोज की कॉपीस बना कर देखी बट ये कॉपीस मिरेंडा की डॉटर की वैसल की तरह वर्क नहीं करती और इसे पीछे छोड़ते रोज यहां सक्सेस्फुली ये क्रिस्टल ढूंड ये क्रिस्टल रोज की सभी पावर्स को एब्सॉर्ब कर लेता है बट यहीं मदर मिरेंडा यहां आ बताती है कि ये सब उसी का प्लैन था एस गेम की स्टार्टिंग का के सिर्फ उसका इल्यूजन था जिससे मिरेंडा ने ही रोज को इस मेगा माज सीट की रैलम में लाया नाउ मिरेंडा रिवील करती है कि अगर रोज की बोड़ी से उसकी पावर चली जाएं तो फिर वो उसकी बेटी इवा की परफेक्ट वैसल बनेगी सो येस मिरेंडा अभी वी अपनी डॉर्टर को जिन्दा करना चाहती है बट एथन विंटर्स यहां अपनी डॉर्टर को बचाता है Now as Rose की विश उसकी पावर सब जा चुकी है सो एथन रोज को यहां से सेफली निकलने को कहता है जहां वो मिरेंडा को रोके हुए है बट मिरेंडा के एथन को heavily wounded करते रोज अपने डैड को और दर्द नहीं देना चाहती सो रोज यह क्रिस्टल को तोड़ उसकी पावर्स वापिस आते वो यहां मिरेंडा से लड़ती है बट मिरेंडा अभी भी रोज के लिए extra powerful थी जिससे एथन अपनी पावर्स को रोज से merge करते रोज मेगा माईसीट कॉलोनी में immensely powerful हो वो यहां मिरेंडा को literally जड़ से खतम कर देती है नाउ इथन अपनी बेटी से माफी मांगता है कि वो उसके बड़ा होते उनके साथ नहीं रह सका और अब रोज अपनी पावर्स भी खतम नहीं कर पाएगी बट रोज अपनी पावर्स को embrace करते वो अपनी पावर्स की value समझ वो अपने dad को उन्होंने हर mode पर उसे protect किया ये बताती है और एथन और रोज के हग करते रोज नॉर्मल वर्ल्ड में वापिस पहुंच एथन की wedding ring ये रोज के पास रह जाती है और रोज के कुछ missions बाद गेम हमें वही cutscene दिखाती है जो RE8 की ending में दिखाया था जिसमें रोज अपने father की grave में उन्हें happy birthday विश कर Chris की unit के साथ एक और new mission पर जाती है मतलब now Rose अपने powers को willingly दुनिया की भलाई में use कर रही है और यहां car के जाते एथन कार की और आ रहा है ये चीज हमें फिर से देखने को मिलती है जिसे मेरा मानना है कि एथन का कुछ fragment Rose की power से merge हो गया और एथन अभी भी Rose का guardian angel है बट यह सिर्फ मेरी theory थी so mega my seat से अभी बहुत सी और stories निकलनी बाकी है और अगर Capcom चाहे तो एथन की story अभी भी continue हो सकती है so yeah guys इस वीडियो में इतना ही and with that मैं आपसे मिलता हूँ अपनी next वीडियो में till then से अप